ये समय था सेकेंड वर्ल्ड वॉर का, जब यूएस मिलिट्री में ब्लैक पीपल्स की एंट्री नहीं होती थी। तब पहली बार Doris Miller first African American था जिसे यूएस नेवी में एक कुक की नौकरी मिली और इसके बाद सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो गया। और इस वॉर में जापानीज एयरक्राफ्ट्स ने यूएस मिलिट्री के ऊपर अटैक कर दिया, जिसमें 3000 से ज़्यादा अमेरिकन सोल्जर मारे जाते हैं। तभी Doris Miller के शिप के ऊपर भी अटैक हुआ और इस अटैक में Doris Miller के कैप्टन की जान जा चुकी थी। ये देखते हुए Doris Miller ने अपने शिप को बचाने के लिए मशीन गन से फायरिंग करनी शुरू कर दी, जिसमें उसने 50 से ज़्यादा जापानीज एयरक्राफ्ट्स को मार गिराया। लेकिन इस वॉर में Doris Miller की भी जान जा चुकी थी। इसके बाद यूएसए मिलिट्री ने Doris Miller को सम्मानित किया और इसके बाद ब्लैक पीपल्स की एंट्री यूएसए नेवी में होने लगी। तो है, thanks for watching, have a nice day.